मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों जैसा कि आपको अभी तक पता चल गया होगा कि रविवार 21 जून 2020 को महासूर्य ग्रहण लगने वाला है। भारत के कुछ हिस्सों में ये वलयाकार दिखेगा, अर्थात चूड़ी की तरह दिखेगा, और बाकी जगहों में खंडग्रास सूर्य ग्रहण लगेगा जिसमें कि एक तरफ से सूर्य कटता हुआ दिखेगा। कुल मिला के प्रचंड सूर्य ग्रहण के योग बन रहे हैं और इसका प्रभाव भी प्रचंड होगा। कुछ राशि वाले बिल्कुल बर्बाद हो सकते हैं, देश और समाज पे इसका बुरा असर पड़ेगा। लेकिन इन सभी चीज़ों के होते हुए भी कुछ चार राशि ऐसे हैं जो कि मालामाल भी हो सकते हैं। उन्हीं चार राशि वालों की आज मैं बात करने वाला हूं इस विशेष वीडियो में, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए। आपकी राशि इन चार राशि में से कौन सी है? अगर कोई मिलती है तो हमें भी कमेंट बॉक्स में निश्चित तौर पर बताइए। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी जरूर करिए। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, यह सूर्य ग्रहण देश और समाज के लिए बहुत ही अच्छा नहीं रहने वाला है। ज़्यादातर राशियों पर उसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। इस सूर्य ग्रहण के प्रभाव से पड़ोसी देशों से लड़ाई हो सकती है, बीमारी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। इन सभी चीज़ों का आपको सामना करना पड़ सकता है। प्राकृतिक आपदा का भी सामना करना पड़ सकता है, तूफान या बारिश ज़्यादा, बाढ़ की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। लेकिन कुछ जो चार राशि ऐसे हैं जो कि इन सभी प्रलय के समय में भी धनवान बने रहेंगे, सुखी बने रहेंगे इस सूर्य ग्रहण के प्रभाव से। उन राशि वालों के बारे में हम एक एक करके जानते हैं। सबसे पहली राशि जो कि मालामाल होने वाली है वो है मेष राशि। मेष राशि पर इस सूर्य ग्रहण का बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा। धन लाभ के योग बन रहे हैं, अचानक से कहीं धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। मेष राशि वालों के लिए सूर्य ग्रहण विशेष तौर पर लाभदायक रहने वाला है। सूर्य ग्रहण से आपको किसी भी प्रकार की हानि होती हुई नहीं दिख रही है, बल्कि सभी मामले में आपको लाभ ही लाभ दिख रहा है। तो आपको इसके लिए क्या करना चाहिए? आपको इसके लिए पहले से ही सजग रहना चाहिए। व्यापार करते हैं या जो भी कार्य करते हैं उसमें और भी मेहनत से लगिए। आपके लिए एक अच्छा समय है। कोई नया व्यापार प्रारंभ करेंगे या पुराने व्यापार में ही कुछ परिवर्तन करेंगे तो आपका उसको भरपूर लाभ मिलेगा। तो मेष राशि वालों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको पहले से और भी ज़्यादा सचेत होने की ज़रूरत है ताकि इस सूर्य ग्रहण का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ आप ले पाएँ। भगवान भी उन्हीं की मदद करते हैं जो स्वयं की मदद करता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रखें। मालामाल होने वाली दूसरी राशि है सिंह राशि। सिंह राशि वाले लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण पैसे कमाने के अच्छे मौके लेकर आएंगे। सिंह राशि वालों के लिए जो कि लंबे समय से कुछ इनकी इच्छा थी, वो इच्छा भौतिक इच्छा भी हो सकती है, वो इच्छा पूर्ण नहीं हो रही थी, लेकिन सूर्य ग्रहण पर उसके पूर्ण होने की संभावना बन रही है। इस सूर्य ग्रहण पर आप नए लोगों से मिल सकते हैं, नए लोगों से दोस्ती भी हो सकती है आपको इन दिनों में, और ऐसे लोग आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छे आगे चलकर साबित हो सकते हैं। पैसे के मामले में कुल मिलाकर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहने वाली है। यह सूर्य ग्रहण आपके लिए काफ़ी लाभदायक भी रहने वाला है। तो जैसा कि मैंने आप मेष राशि वालों के लिए बताया सजग रहिए, वैसे सिंह राशि वालों को भी मैं सावधान करना चाहता हूं कि आपको भी सजग रहना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस सूर्य ग्रहण का लाभ आपको मिल पाए। आपको पहले से पता चल गया है तो इसका ये अर्थ नहीं कि आप चुपचाप बैठ जाइए, इसका ये अर्थ है कि आपको और भी जी जान लगाकर लगना है अपने काम में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस मौके का फायदा आप उठा पाएँ। तीसरी जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए भी यह सूर्य ग्रहण बहुत ही अच्छा प्रभाव लेकर आने वाला है। कन्या राशि वालों को अचानक से धन लाभ हो सकती है या आप जो भी काम आप करते हैं उसमें आपको लाभ हो सकता है। व्यापार करते हैं तो व्यापार में प्रचंड लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो भी आपके लिए अच्छी स्थिति बनी रहेगी, साथ ही साथ किसी अन्य स्रोत से आपको आय हो सकता है। तो जैसा कि मैंने ऊपर मेष और सिंह राशि वालों के लिए बताया कि आपको सजग रहना चाहिए, वैसे मैं कन्या राशि वालों को भी बता रहा हूं आपको सजग रहना चाहिए। मौका मिला है तो इस मौके का फायदा निश्चित तौर पर उठाइए। बात करेंगे चौथी राशि मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण काफी फायदेमंद रहने वाला है। इस सूर्य ग्रहण में आपके रुके हुए फंसे हुए काम पूरे हो सकते हैं। व्यापारियों और नौकरी पेशा लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण अच्छा फल देने वाला साबित होगा। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आपको स्वास्थ्य से जुड़ी हुई कोई समस्या लेकिन पेश आ सकती है। तो मीन राशि वाले हालांकि आर्थिक लाभ को ले पाएंगे सूर्य ग्रहण के प्रभाव से, लेकिन स्वास्थ्य से संबंधित थोड़ी बहुत परेशानी आपको रह सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का बिल्कुल ध्यान रखें। ऊपर तीन राशियों के बारे में जैसे मैंने बताया आपको कि उनको संभल कर रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना है, ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करके रखनी है ताकि ज़्यादा लाभ भी उनको मिले। वैसे मैं मीन राशि वालों को भी बोल रहा हूँ, आपके लिए भी तैयार रहने वाला दिन है, मौके का फायदा जरूर उठाइए। तो मित्रों यहाँ पे मैंने आपको कुल चार राशि वालों के लिए बताया कि किन चार राशि वालों के लिए सूर्य ग्रहण बहुत ही अच्छा प्रभाव लेकर आने वाला है। तो अगर आपकी ये चार राशि में से कोई एक राशि है तो इस मौके का लाभ जरूर उठाइए, पहले से ही सजग रहिए, पूरी तैयारी के साथ रहिए। तो मित्रों मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।